राधे राधे दोस्तों, आपके अपने YouTube चैनल Swastikkhana में आप सभी का स्वागत है। आज की हमारी Swastikkhana recipe है ढाबा स्टाईल sevtamatarkisabji। Recipe शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को subscribe कीजिएगा और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं ढाबा स्टाईल sevtamatarkisabji बनाना। sevtamatarkisabji बनाने के लिए सबसे पहले हमने कढ़ाई ली है और तेल को गरम कर लिया है। जब तेल गरम हो जाए तो हम डालेंगे दो से तीन चुटकी हींग, दो तेज पत्ता और आधा चम्मच हमने यहाँ पर डाला है मेथी दाना और एक चम्मच तिल और हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच राई और एक चम्मच हमने यहाँ पर डाल दिया है जीरा। जीरा डालने के बाद में अब हम यहाँ पर डालेंगे दो से तीन लौंग और अब हम इसमें डाल देंगे दो टुकड़े दालचीनी के और साथ ही हम इसमें डाल देंगे चार से पाँच काली मिर्च और सभी मसाले को अच्छे से तड़कने देंगे। जब एक से दो मिनट के बाद में हमारे मसाले जो है अच्छे से तड़क जाए और उसके बाद में हम इसमें डाल देंगे तीन से चार बारीक कटी हुई हरी मिर्च। मिर्च डालने के बाद में हम हरी मिर्ची को अच्छे से पका लेंगे और एक से दो मिनट में यह मिर्ची जो है बिल्कुल अच्छे से तड़क जाएगी। और उसके बाद में अब हम इसमें डालेंगे बारीक कट किए हुए टमाटर, जो कि हमने मीडियम साइज के तीन टमाटर लिए हैं। और अब हम इसमें डाल देंगे नमक। तो हमने यहाँ पर दो चम्मच नमक डाला है ताकि टमाटर जो है बिल्कुल अच्छे से गल जाए और इसका बिल्कुल एक स्मूथ सा पेस्ट जैसा तैयार हो जाए। आप चाहें तो टमाटर का पेस्ट भी डाल सकते हैं, लेकिन बारीक कट करके अगर हम टमाटर को इसी में अच्छे से पकाते हुए इसका पेस्ट बनाते हैं तो वो सब्जी हमें थोड़ी ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो टमाटर जो है बिल्कुल परफेक्टली पक चुके हैं। अब हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच हम यहाँ डाल देंगे हल्दी पाउडर और साथ ही हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। अब एक चम्मच हम इसमें डाल देंगे धनिया पाउडर और हमने यहाँ पर एक चम्मच ली है कसूरी मेथी। कसूरी मेथी डालने के बाद में अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच गरम मसाला और मसाले को बिल्कुल हमें लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छे से पकाना है। तो इसे हम तीन से चार मिनट तक अच्छे से भून लेंगे ताकि मिर्ची और सारा मसाला जो है उसमें अच्छे से पक जाए। हमें मसाले को जो है बिल्कुल धीमी आंच पर ही पकाना है। मसाला जितना स्लो पकेगा उतना अच्छा हमारी सब्जी में स्वाद उभर कर आएगा। तीन से चार मिनट हमें मसाले को भूनते हुए हो चुके हैं और इसमें ऑयल जो है वो भी अलग हटने लगा है। अब हम इसमें थोड़ा सा आधा कप इतना पानी डाल करके इसे अच्छे से मिक्स करते हुए मसाले को और अच्छे से पकाएँगे। हमें पानी डालने के बाद में मसाले को एक से दो मिनट तक और थोड़ा भून लेना है। हमारी सब्जी के मसाले की खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है, तो हमें बिल्कुल लो फ्लेम पर यह प्रोसेस को कंटिन्यू कर लेना है। मसाले को अच्छे से पकाने के बाद में हमने यहाँ पर अमूल का फ्रेश क्रीम लिया है।
जो कि हमने लिया है तीन चम्मच। आप चाहें तो घर की गाढ़ी मलाई भी ले सकते हैं। उससे क्या होगा कि हमारे सेव टमाटर की जो सब्ज़ी है वो बिल्कुल मलाईदार बन करके तैयार होगी और ग्रेवी की थिकनेस जो है वो भी बिल्कुल परफेक्टली आएगी। क्रीम डालने के बाद में अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे और पानी डालते हुए हमें इसे एक मिनट तक अच्छे से पका लेना है और उसके बाद में हम इसे अच्छे से मिक्स करते हुए चलाते रहेंगे। क्रीम डालने के बाद में एक मिनट तक अच्छे से चलाते हुए पकाने के बाद में अब हम जो है इसमें पानी ऐड करेंगे। तो हमने यहाँ पर दो कप पानी ऐड कर दिया है। दो कप पानी डालने के बाद में अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद में कढ़ाई को थाली से ढक करके हाई फ्लेम पर हमें बिल्कुल छः से सात मिनट तक के लिए सब्ज़ी को अच्छे से उबाल लेना है। छः से सात मिनट हो चुके हैं, सब्ज़ी जो है बिल्कुल परफेक्टली उबल चुकी है और अब जो है हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद में हमने सेव टमाटर के लिए यहाँ पर डंखल सेव का प्रयोग किया है, जो कि हमारे रतलाम की फेमस सेव है। तो अब हम इसमें दो कटोरी डंखल सेव को डाल देंगे और इसे अच्छे से हम एक से दो मिनट तक बिल्कुल अच्छे से चलाते हुए पका लेंगे। अगर आप सॉफ्ट वाली सेव का यूज़ कर रहे हैं तो आपको डालने की जस्ट बाद सिर्फ आधा मिनट तक इसे पकाना है और गैस को ऑफ कर देना है, वरना आपकी सब्ज़ी जो है बिल्कुल घोल बन जाएगा और बिल्कुल भी स्वादिष्ट नहीं लगेगी। हमने यहाँ सब्ज़ी को एक से दो मिनट तक के लिए अच्छे से उबाल लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे बारीक कट किया हुआ हरा धनिया और हरा धनिया डालने के बाद में अच्छे से मिक्स करते हुए हम गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे। तो लीजिए, तैयार है हमारी ढाबा स्टाइल सेव टमाटर की सब्ज़ी, जो कि खाने में बहुत ही लाजवाब लगती है। अगर आप प्याज का यूज़ करते हैं तो आप सेव टमाटर की सब्ज़ी में प्याज की ग्रेवी भी बना सकते हैं। मैं अपने स्वास्तिकखाना किचन में बिना लहसुन प्याज का खाना बनाती हूँ। अगर आप लहसुन प्याज खाना पसंद करते हैं तो आप इसमें अच्छे से बारीक पीस करके अच्छे से डाल सकते हैं। तो बस गर्मा गर्म ढाबा स्टाइल सेव टमाटर की सब्ज़ी आप पराठा या फिर चपाती के साथ गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं। देखिए, लग रही है ना बिल्कुल हमारी ढाबा स्टाइल सेव टमाटर की सब्ज़ी मज़ेदार सी। आप भी इस तरीके से अपने घर में सेव टमाटर की सब्ज़ी एक बार ज़रूर बनाएं और आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको हमारा वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय Bharat. Thanks for watching. Please like, share and subscribe. Okay, bye. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना और अपने चाहने वालों का ख्याल रखिएगा।